मेरी खता क्या है यहना दो बता दिये आप तमाम लोगों की मुहपतों को सलाम अर्जिकरता हूँ लफीज भई अशारा कर रहे हैं कि बहुत ज्यादा वक्त हो गया है मगर यहाँ पर एक मसला है जहां ही चिकना साहस के इसी गुजारिस से कि किसी भी सूरत में आप एक मतबा दिल खहराबादी को पढ़ा दे तो मैं इस वब तो गुजारिस करना हूँ दिल खहराबादी साहब अब यह जब तक आखरी सक्स तालिया नहीं वजाएगा तब प्रतावी सक्स से लेकर के आखरी सक्स तक उस वब से तक मैं जोहते यहाँ पर फडर होगा भाई आप रूप जाए एक मतबा में इस आखरी बार तालिया बजादे कि कि भी खहराबादी साहब भाई पर आगा जाएगा इस्टाय के अलोगा जाएगा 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 मैं समझ रहा हूँ आपकी बेचे में, जो कबूतर उड़वाना चाहे हैं, लग रहा है जितने यहाँ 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 बैठे हैं, परदार हो चुकी हैं, क्या बात है, पहराला, यह आपकी मुहबत है, कमेटी के चार जिम्मेदार, जो हकीकत में बहुत ही मुशक्ते उठाई ह जिनों ने, आज का मुशायरा काम्याब बनाने की बड़ी कोशिसे काविशे की है, जनाब सुहेलाजास साहिब, साबिर हिंदुस्तानी साहिब, रिजवान, जन्ता साउंड, शाहिद अफ्तर, सना मन्डब, इन तमाम चार लोगों का, मैं शुक्र गुजार हूं कि आज कि इस प्रोग्राम में दिलखेराबादी को मदू गिया, ये छोटा सा बच्चे इस बच्चे ने, साइम, नाम है नलका है, इस बच्चे ने बहुत कुछूरस सी रजल का एक दिलखेराबादी को हुक्म दिया है, कोशिश करता हूँ जब यहां के छोटे से बच्चे को ऐसी गजल की पसंद आएगी, तो इंशालला ये नोजवान को की नहीं पसंद आएगी, उम्मीद रखता हूँ कि इंशालला इस बच्चे की आवाज में आवाज मिला करके, आप इस गजल का इस इत्वाल ऐसा कीए, जो पहली बार जब मैं आया था गजल ये गजल पढ़ा था, उस से ज्यादे मुझे धार ये तो मतला पेस करता हूँ समावनी श доллар है, कि मेरा परे, मेरा परे, मेरा परे, मेरा परे, मेरा परे, मेरा परे, मेरा परिकतर रिवाले तुझे क्या पता नहीं है मेरा परिकतर रिवाले मेरा परिकतर रिवाले मेरा परिकतर रिवाले तुझे क्या पता नहीं है तुझे क्या पता नहीं है तेरी वैचियों की जद मेरे जद में मेरा होसला नहीं है क्या पता लगवाले मेरा होसला नहीं है दिल खैराबादी जद मेरे कि समाद को स्वाराग पेश करता है और माने काउव की अड़बी तरजमीं पर एकशेर परिकतर सब्सूरत सा पेश करता है जिने लूग मां से अकीड़त मुह्त रखने वाले हैं इन्शालला खामोस नहीं रहेंगे रई सितारा साथ आपकी निजामत ले सेर पढ़ रहा है दिल फिर आपके कि तेरीया भाई शुक्रिया पेरी कारी तेरा बंगेला अरे तेरा खरे तुझे दुझे बुपा रखे अब लग रहा है कि उसारा सुपार तेरी कार तेरी पंगेला तेरा खर उझे मुपारके तेरी कार तेरा पंगेला मेरे पास मेरी माँ माँ मेरे पास क्या नहीं जिन्दा पास जिन्दा पास करता हूं शेट वाशा बहुत अच्छा सुन रहे हैं अगर यहीं गलत हो रहा है जो बार बार करने के बावजूद भी यह जावीर लब से चिदना अजीव किसमका फीसर जाए बहुत शुक्रिया पेश करता हूं यह शेल फिर यह मुहबत के साथ समात सुर्माइब के तेरी कार तेरा बंगेला है बंगेला है बंगेला है तेरी कार तेरा बंगेला तेरा खर तुझे मुपार के तेरी कार तेरा बंगेला है तेरा खर तुझे मुपार के तेरी कार तेरा बंगेला है तेरा बंगेला है तेरा थे तेरा बंगेला है तेरी कार आप मेरा तेरा घर तुझे मुआ रखे मेरे पास मेरी माँ है मेरे पास मेरी माँ है मेरे पास क्या नहीं है मेरे पास मेरी माँ है मेरे पास क्या नहीं है मेरे पास क्या नहीं है किसी पे मैं कोई तंद करता नहीं कभी इसलिए कि मेरे अंदर खुदी वो सलाखियत नहीं है ये तो आपकी अक्रीजत मुहबत है जो दिल खेराबादी को दिल खुदा की सुन लेती है वरना जी तो ऐसा चाहने लगता है जब बहरे रबल में शायरी जब लोग शोड़ा इस माइक को सुनाने लगते हैं तो समझ में नहीं आता कि सामईन को भी क्या हो जाता है ऐसे शेर जब सुने जाएं तो खुदा की शायर ना मोधी का जिकर करेगा ने योगी का जिकर करेगा शायरी किसी नाम की मुहताज रही होती अर्दू जबा ऐसी शायरी है जो कनाय की शायरी है जो शेयर यहाँ पढ़ा जाता हुँ उससे पहले वाले गाओं के सामई न्युन समझने का हूरे जानते हैं मैं इस सामई के हवाले से एक सेयर आउन पेश करता हो मेरे पास मेरी माँ है, मेरे पास क्या नहीं है कि मेरे पास क्या नहीं है, कि मेरे मेरे कद से मेरे बेटे, तेरा कद बड़ा तो होगा, मेरे कद से मेरे बेटे, तेरा कद बड़ा तो होगा, मेरे कद से मेरे बेटे, तेरा कद बड़ा तो होगा, मेरे कद से मेरे बेटे, तेरा कद बड़ा तो होगा, मेरे कद से मेरे बेटे, तेरा कद बड़ा तो होगा, मेरे कद से मेरे बेटे, तेरा कद से मेरे बेटे, तेरा क तेरा कद बढात होगा, मेरे मरत पेदी उचा, तेरा मरत पान नहीं है जिन्दा वाज, जिन्दा वाज, जिन्दा वाज, जिन्दा वाज, पेरा मरत पान नहीं है तेरा मरतबा नहीं है कि जीसे पढ़ सके जमाना वो खुली के ताब हूँ मैं बहुत अच्छा क्या कि जीसे पढ़ सके जमाना जमाना जीसे पढ़ सके जमाना जीसे पढ़ सके जमाना जीसे पढ़ सके जमाना जमाना वो खुली के ताब हूँ मैं मेरा मन तटोलने थे कोई पाइदा नहीं है कोई पाइदा नहीं है मेरा मन तटोलने थे कोई पाइदा नहीं है कोई पाइदा नहीं है और रईजवाई आखरी शेर इस गजजल का पढ़ता हो इसलिए पढ़ता हो कि आप सुन रहे हैं वन नमस दोही शेर काफी ताइस बच्चे का खुब मता आप सुन रहे हैं इसलिए मेरा भी जी चारा है कि जब अच्छी शाइवी हो तो इसको ची भर के सुनाया जा सकता है पेश करता हूँ आपनी शेर मुलाजब आपको शुक्रिया मगर ये माले गाउए बार बार ऐसे कर रहे हैं भीया आप देविकर नहीं है हाँ दिलकुल बस शुक्रिया दिल खैराबादी की कमजोर नहीं है हाँ आप अगर सुनने प्यामादा हो जाए तो दिल खैराबादी आगर हार गया तो जो कहिए का दिल खैराबादी आप देखता हूं आपको बद्दा प्रामुस नहीं है ताह नहीं है कि तेरी कि तेरी सोच है जहां तक तक मैं वहां से सूंता हाँ कि तेरी सोच है जहां तक तेरी सोच है जहां तक मैं वहां से सूंता हूं कि तेरी सोच है जहां तक मैं वहां से सूंता हूं कि मैं वहां से सूंता हूं तक मैं वहां से सूंता हूं जिन्दाबाद भाई जिन्दाबाद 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 नहीं है जिन्दाबाद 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 तो मैं कोशिश करता हूं और यह देखता हूं कि कैसे खामोश रहता है पेश करता हूं कि शारुफ न बनेगा आप मेडिया के जरी थूरी दुनिया में पहुंचाते हैं दिल खैराबादी पेश करता है चार मिज्रा शारुफ न बनेगा न तो सलमान बनेगा शारुख न बनेगा ना तो सलमान बनेगा शारुख न बनेगा ना तो सलमान बनेगा ये पज़ा मेरा ये पज़ा मेरा आखी सिर्वाण बनेगा जिन्दाबाग तिल ख़हरा बाती अज़र्क माछत अशारु ना बनेगा न तो तुमान बनेगा ये बच्चा मेरा ये बच्चा मेरा हाथी जे कुर्णान बनेगा अशार ये बच्चा मेरा हाथी जे कुर्णान बनेगा ये बच्चा मेरा हाथी जे कुर्णान बनेगा ऐ दुश्मन इसलाम जरा गौर से सुने आई दुश्मन इसलाम जरा गोर से सुन ले आगों से कुले आई दुश्मन इसलाम आई दुश्मन इसलाम जरा गोर से सुन ले ये तई दुश्मन इसलाम जरा गोर से सुन ले ये तेरे लिए बच्चा मेरा तेरे लिए मुत का सामान बनेगा जिन्दाबाद भाई जिन्दाबाद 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 मुति का सामान बने गा ये बच्चा में आफिजे कुरान बनेगा जितने कबूतर वाले है आपका मिज़ाज बिलकुल ताथा हो गया अब दिल खैनाबादी चार जिए और पेश करता है उस कबूतर तक पहुचाने के लिए कि अब तेखता हूं आप वी थुनान थुनात पसंद करते हैं कि लिए उलाईजा परमाए कि खुद को हो से लुषिक के कि पर बख्त कि दौने इसक करने वाले हैं मैं लगजा छाएगा उलाईजा परहन का झाय Г क खुद को हो इसकjang के खुद को हो ओदू के खुद को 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 खुद क जिन्दाबाद है जिन्दाबाद कि खैराबाद इमाल पहले ही दिये हो तो आप मैं पड़ दिया थे इसको जाओं फिर जाओं मैं भी जाओं मुझे समझ में आ जाता कि कि इनको सुनाना चाहिए अधी नहीं हूँ फैराल मुहबत है आपकी इसलिए में पंका जा रहा हूं यह जाते रहें नहीं 412 आ इंशाला आखरी वक्ट में पढ़ कर एक्तिताम हो जाएगा ऑची कौलटी कर जारी इसलिए अच्छे सेर्परे एक्तिताम हो जाते नहीं आप देखिएगा कि भी केड़ी पीखिरी दूल्फ को को कि दृफ्प देखता हूं कि पीखिरी पिक्री पिक्री ढिक्री दुलव को रुकत जब हटा लिया बिखिरी बिखिरी दुल्फ को उम्र केले लेकी थी और दिर लगा लिया बिखिरी बिखिरी दुल्फ को लुक्त नब हटा लिया बाद दिनों में अपना मुह बाद दिनों में अपना मुह चाद ने छुपा लिया अब एक शेर अच्छा आ रहा है जिस से मुझे उम्मीद है कि जो दाड़िया टोपिया जिनके पास है दिल खैराबादी उनसे दुआ का तालिफ फसूसी तौर पे तो यह नौजमान तो एतनी अफ्रीजत लटते हैं अच्छा शेर पड़ो या बुरा शेर पड़ो मुहबत में यह दाद देने दे हैं मगर जो असल दाद होनी चाहिए इस पे मैं चाहूँगा तबज्जों मुलाहिदा मुर्मान कि बिकिरी बिकिरी दुल्फ को रुख से जब घटा लिया बादिलों में अपलमू चांद ने चुपा लिया कि रास्ते के हाथ से हाथ मलके रह गए रास्ते के हाथ से हाथ मलके रह गए माने अपनी कोट में जब मुझे उठा लिया माने अपनी कोट में जब मुझे जब मुझे जब मुझे उठा लिया जब मुझे उठा लिया अब हज़राद सारी फर्माईशे मैंने आपको खिद्मत में बेश कर दी अब आखरी फर्माईश जिसका इस वक्त मैं किसी मुझायरे में वो गीत नहीं पढ़ता मकर यहां जब आता हो तो कुछ नौजवान हैं बेशारे बड़ी मुझे रखते हैं उनकी मुझे मुझे में तिम्खराबादी हाजिर करता है बजा दे भाई तालिया एक बार बजा दे हमने सुनना है उसे दूबारा पढ़ों यह सुनी तालिया आप बजा दे जिए कि रासते के हाद से हाद मलक रहे गए हाद मलक रहे गए माने अपनी गोध में जब मुझे उठा लिया माने अपनी गोध में एक से राओ चचा इजाज़ा दीजिए आप इसलिए कि यह नौजवान जिनकी मैं दौई ले रहा हूं पेश करता हूं मुलाईजा पर्माएं कि क्या हकी की भाई का हक यही था भाई पर हक यही था भाई पर उसका घर उजाणके उसका घर उजाणके अपना घर पना लिया अब वाँ वाँ अब तो शुक्रिया आगया मैं बहुत शुक्रिया बिल्खेराबादी आपको सलाम पेश करता है अब यह अब यह तो दस मुझायरे का किना मैं सुना रहो है कभूतर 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 कभूत तेरा कभू तरक में जाए दाना तेरा दिवाना है आखिर दिवाना तेरा अकेली खुली छट पे आना तेरा अकेली खुली छट पे आना तेरा बना देगा मुझे को दिवाना तेरा ये तरी कली जुल्से जाटू कर्पनी का है ये तेरा तेरा प्तेरा ये ना तुना दिवाना तेरा यह नाजल नाजल बाहन यह चलवा ती खान बादेरा कभेते हुचा दाना तेरा जाना देगा मुझको दीवाना तेरा इनके आपके लिए तिन खेड़ाबादी वादी मजबूरन इसे भी यह पोण आ है व़रना आपको शिकाश नहुत चूंहा कबोटर पे मिल जाए दाना तरह पेदा की जवा के जवान नहीं तेरी तेरी पायल की छंचम, तेरी पायल की छंचम, तु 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 अब अजरान जरान मुशायरे का इंशानला एक किताम होने वाला है और मैं भी इस बात पर खुशुनुस वक्त कि आपने जैसा भी हो आखरी वक्त में जो आपने सुना है यही अगर शुनुसे माहूर नहुता तो खुदा की किसम मुशायरा है तारीख रुकम करता मगर कुछ ताइस की जंती की बजर से थोड़ा सबनती हो गी है यहां आप तालियां इसने प्रजा करके बुझे रुकसब कीजिये इसे एक मपना की जहास बीजिये मैं रुकसब आता हूं कि खुदा की कारी कि खुदा की कारी करी का जलवा बरे जागा में कहान नहीं है जमी पे भी बाप के है इसा फलके पे आदम की मान है नहीं है झाल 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 झाल